जड़ी बुटी सोदिवंबीकास अस्थान यह मिलती हैं यह नीचे नमस्ति दोस्तों कैसे हैं आप वालकम तो माई चैनल हिमराठ कल्चर दोस्तों अब इस सुबह की पांच बज रहे हैं और मैं अश्नान योगा करके त्यार हो गया हूँ और आज मुझे बहुत दूर जाना दोस्तों अब घर से निकलने का भी समय हो गया है और सही टेम्प में यहां से निकल जाओंगा ताकि मैं सही टेम्प वहां ओपिस में पहुंच सको और वहां पर जितने भी काम है वो निप्टा सको अभी जनपत पौडी में हूँ और फिर मुझे जनपत रुद्रप्याग म करना है और चमोली राष्ट में है गोपेशवर से भी फिर 25 किलोमेटर आगे है मंडल जहां पर जड़ीबुटी सस्थान है वहां पर मेरा काफी सारा काम है और मैं उनकामों को आज प्रानी के लिए जा रहा हूँ बैक से मैं गोपेशवर जाओंगा अपनी सुबह के पांच बज रहे हैं और हवी गाओं में कोई भी नहीं उठा है पूरी गाओं में रात्री में सब लोग सो रहे हैं मुझे काफी दूर निकलना यहां से लगवग 126 किलोमेटर के लगवग मंडल गोपेशवर है जहां मुझे जाना है लाष्ट मंडल दोस्तों सब्सक्राइब करें लिए और मैं हूं खांकरा में यह बचल शुवाली रोड है है अब भी रात में खुली है और मैं पोरा 32 किलोमेटर के सब्सक्राइब कर लिया है यहां तक पहुँचने में मुझे गेज़वनते का समय लगा आप यहां से रूतर प्याज सब्सक्राइब करेंगे तो यह है नेशनल हाइवे राष्ट्रे राजमार अठावन के लिए अपनी साथ एक पेट्रोल की बोतल यहां से रग लूँगा गाड़े में तेल टैंकी भरी होई है और क्योंकि वहां काफी दूर है तो वहां दूर दूर तक पेट्रोल पांप न अराम से 30-35 किलमेटर इस बोतल से मैं सफर कर लूँगा रुद्र प्याग में मार्केट और अब ही मैं रुद्र प्याग में हूं जाए पानी पी लिंगे रुद्र प्याग में मार्केट क्याई रुद्र प्याग पहुंच करके सुभी कर नाश्ता अब इस्फोले गिरीन चट्मी पर नाश्ता यह जाए जाए अब आगे अधा से बहुत अस्तिमे अब अब मैं तो प्याद में हूँ और यहां मुझे दोखें में आके सपर पुरूखता है कि अब कि पहली धूप के दसन अभी पौणी आठ मुझे हो रहे हैं अभी मुझे पहली धूप यहां पर मिली और थोड़ा सा धूप सीख लेते हैं क्योंकि सुबह से हलक ख्राब हो यह थन से यहां पर पहां दस्क दख भूप सेख लेंगे दोस्तों आठ बज गए हैं और यह हैं गौचर मार्केट दोस्तों अभी हो मैं घरन पर्याग में और सुबह के साड़ी 8 बज रहे हैं यह नीचे जो नदी आ रही है वो पिंडर नदी है और यह आगे अलक नंदा जो की बद्री विशाल से आती हैं का तो आम मैं पहुंच गया हूं नbon पर्याग में सुबह के 9 बज रहे हैं आ ीमारे हैं और मैं पहुंच चमोणी मार्केट में रुकरत्य चमोणी जनपत्का अस्वली मझा मंज दिणा और ये चमोली चनपात का मुख्याल है ये सुंतर पिग्रे दिरिशिया गोपेसर और ये अलकनन्दा नदी अपने सुर्मिय धुनी से अलंक्रित होके आगे बढ़ रही है दोस्तों यहां से दो रोड़े करती हैं एक बड़ी नाथ के लिए चली गई और एक नीचे गोपेसर के लिए मुझे इस नीचे वाली रोड़ पर चलना है मुझे पहले गोपेश्वर जाना है उसके बाद गोपेश्वर से आगे दोस्तों मैं हूँ यहां है अभी जो सब्सक्राइब जाना है 14 किलो मेटर है दोस्तों रास्ते में यह जे महादीव रृद्धनाद जानी का यह पैदल मार्ग है यहां से आप रृद्धनाद का ट्रेक कर सकते हैं जो की पाइदल ट्रेक 18 किलोमेटर है उपरीन बुग्यालों की पीछे पेरांगनापुल में हूँ और यहां से हमारा सस्थान अब मेजदी की है कमसम दो तीन किलोमेटर गए गया है अब पहुंच चुका हो मैं मंडल और यहां पर कितना सुंदर ना जा रहा है देखो अब मेरे पिछी उची उची डांडी कांठी उचे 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 बुग्याल फर खरसो के मोरो के रागी के थुनेर की जंगल कितने सुंदर यहां बुग्याल है दोस्तों फैनली मैं जड़ी बुटी सोदेवं विकास स्थान मंडल गोपेशर पहुंच चुका हूँ मेरे गाउं से और मंडल की दूरी 131 किलोमेटर है जो दूरी मैंने पांच घंटे में तै की है मैं जड़ी बुटी सोदेवं विकास स्थान मंडल पोड़ी पोड़ी गड़वादा जी यह जड़ी बुटी सस्थान की नर्सरी मंडल गोपेश्वर में दोस्तों आप घर वाप इसी की बारी है आप घर चलते हैं चोप्टा सुमनाथ की रास्ते में घर जाओंगा दोस्तों आज की बिलोग को इतना यह रखते हैं अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आता है तो हमारे चैनल हिम्राट कल्चर को लाइक करें सब्सक्राइब करें सेर करें ताकि हमने वीडियो बना करके आपका इंटेटेन्मेंट कर सेगे आपका मोटिवेशन कर सेगे दोस्तों तब तब अपना ख्याल रखें जे हिन जे भारत जे उत्राखट झाल खर archives है वीड ये कर दो में पर आपका है झीक में वीडि़ेशन क मेंदेशन करें सेग्थ कुळ रहते हैं मोट कर दो हम थैसे तो हम कर रğuman कर येक कर दो और इंपका झीक कर द जूमी Alpha को है खहाऋब